दोस्तों जय हिंद, स्वागत है आप सभी के study with M S P P channel पर। दोस्तों ये GS Ka Booster Dose जो सीरीज़ चल रही थी उसका ये इक्कीसवां पार्ट है, ठीक है। इसके पहले 20 पार्ट अपलोडेड हैं चैनल पर, आप उसको देख लीजिए। सारे जितने भी पार्ट हैं अगर आप टोटल देखेंगे तो लगभग लगभग 500 प्रश्नों की एक श्रृंखला है ये, ठीक है। अगर आप इनको हल करते हैं, नोट्स बनाते हैं, रिवाइज़ करते हैं तो निश्चित तौर पर आप, आपको इसका हंड्रेड प्रतिशत लाभ होगा, ठीक है। और जो आगामी परीक्षाएँ हैं जो भी, चाहे किसी भी स्टेट की हों, क्योंकि जीएस जो है लगभग सभी का बराबर है, कहीं का कम कम नहीं है, ज़्यादा नहीं है, वो जीएस जीएस ही है, ठीक है। अ, अंतर पड़ता है सिर्फ स्टेट का जो जी जीएस पूछा जाता है बस, ठीक है। और इसमें क्या है, इसमें आपको सारे वो चीज़ें कवर हैं जो परीक्षाओं में आएंगी। तो अगर आप इनको हल करते हैं तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। इसको आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों में, ठीक है। और चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं वीडियोस बिनो ये विदाउट एनी डिले, ठीक। देखिए पहला प्रश्न है आज का, इलेक्ट्रिक बल्ब में फिलामेंट बना होता है, किसका बना होता है? तो टंगस्टन का बना होता है। ये इसका ये धातु ऐसी है जिसका गलनांक बहुत हाई होता है, ठीक है। तो आप इसको इसीलिए यही वजह है कि यूज़ करते हैं इसको, ठीक ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। वयस्क, एक वयस्क महिला की प्रोटीन आवश्यकता कितनी होती है? तो लगभग लगभग उसको ये 50 ग्राम प्रतिदिन प्रोटीन चाहिए। महिलाओं में जो खाने की प्रवृत्तियां होती हैं वो बहुत ही मतलब वैसी होती हैं कि वो उनका जो पोषण है वो सही से हो नहीं पाता है, ठीक है। पहले तो वो बच्चे बच्चियों में मतलब गांव और इन सब इलाकों में जो पढ़े लिखे हैं वहाँ पर नहीं, लेकिन अधिकतर जो पिछड़े इलाके हैं वहाँ पर अभी भी जो है वही कार्यक्रम चलता है कि भेदभाव वाला, ठीक है। तो और इतनी भागदौड़ होती है, इतना बिजी हो जाती है उनकी ज़िंदगी, इतनी लाइफ बिजी हो जाती है कि वो स्वयं के ऊपर जो है ध्यान ही नहीं दे पाती हैं। तो लेकिन महिलाओं को अपने स्वास्थ्य पर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि देखिए जैसे 50 ग्राम प्रतिदिन उनको प्रोटीन की आवश्यकता होती है, लेकिन कहाँ पर कितना प्रोटीन मिलता है ये किसी को पता नहीं है, ठीक है। चलिए तो मैं यही कहना चाहूँगा कि जो भी व्यक्ति जो भी है, चाहे वो स्त्री हो, पुरुष हो, महिला हो, लड़का हो, लड़की हो, कोई भी हो, जो भी ये देख रहा है वीडियो, तो वो आप अपने स्वास्थ्य पर ज़रूर ध्यान दीजिए। स्वास्थ्य है तो सब कुछ है, अदरवाइज़ कुछ नहीं है। सारा पैसा, धन, दौर, दौलत, शोहरत सब बेकार है। तो स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान दीजिएगा। चलिए हम मुद्दे से भटके नहीं। निम्नलिखित में से कौन सी बारूदी सुरंगों का पता लगाने के लिए उपयोगी है? तो मधुमक्खियों को प्रयोग किया जाता है इसको पता लगाने में, ठीक है। दक्षिण अफ्रीका में रहने की अवधि में महात्मा गांधी ने निम्नलिखित में से जिस पत्रिका का प्रकाशन किया था, तो कौन सी पत्रिका का प्रकाशन किया था? The Indian opinion, ठीक, ये वाला।
याद रखिएगा इसको। तैमूर ने किसके शासनकाल में आक्रमण किया था? तो तैमूर ने किसके शासनकाल में आक्रमण किया था? तो ये इसमें बेसिकली ऑप्शन सारे गलत दिए हुए हैं, ठीक है, कोई सा भी इसमें ऑप्शन नहीं होगा। नसीरुद्दीन मोहम्मद के टाइम पे किया था, ठीक है, तो याद रखिएगा किसके टाइम पे? नसीरुद्दीन, नसीरुद्दीन मोहम्मद, ठीक, मोहम्मद बिन तुगलक। तो नसीरुद्दीन मतलब तुगलक वंश का ही वो शासक था तेरह सौ अट्ठानबे में, ठीक, याद रखिएगा इसको। मोहम्मद बिन तुगलक अपनी राजधानी दिल्ली से कहाँ लेकर गया था? दौलताबाद। ये इतिहास में ऐसा शासक है जिसको बोलते थे कि ये पढ़ा लिखा मूर्ख शासक था, ठीक है, बहुत काबिल शासक था, लेकिन प्रैक्टिकली जो चीज़ें होती हैं उसको नहीं समझ पाता था या जो भी है, तो ज़्यादा पढ़ा लिखा होना भी मतलब घातक सिद्ध हो सकता है। चलिए ठीक है, कोई बात नहीं, जोक सपाट। कौटिल्य प्रधानमंत्री थे, किसके प्रधानमंत्री थे कौटिल्य? ठीक है, तो चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री वो थे, प्रधानमंत्री थे, ठीक, याद रखिएगा। जजिया किसके शासनकाल में पुनः लगाया गया? तो औरंगजेब महोदय थे जो मुगल शासक, उनके शासनकाल में ये दोबारा लगाया गया था, ठीक। बुद्ध का जन्म कहाँ पर हुआ? तो देखिए बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व, ठीक है, और लुम्बिनी में हुआ था। भागवत धर्म का ज्ञात सर्वप्रथम अभिलेखीय साक्ष्य कौन सा है? तो बेसनगर का ये गरुड़ स्तंभ, याद रखिएगा इसको। बौद्ध ग्रंथ जो मिलिंद पन्हो है किस हिंद यवन शासक पर प्रकाश डालता है? तो मिनेंडर, ठीक है, मिनेंडर के टाइम पे ये गए थे ये। तो ये कौन थे जो बौद्ध भिक्षु वो थे, भिक्षु वो नागसेन। तो इनका एक दूसरे का जो संवाद हुआ वो इसमें लिखा गया है, वाद विवाद जो भी हुआ है वहाँ पे संवाद इनका, वो सारी जानकारी उसमें मिलती है। किस वैदिक ग्रंथ में वर्ण शब्द का सर्वप्रथम नामोल्लेख मिलता है? तो ऋग्वेद में, ठीक है। चलिए, गुप्त साम्राज्य के पतन के विभिन्न कारण क्या थे? तो हूणों का आक्रमण ये था, ठीक है, और प्रशासन का सामंती ढांचा ये भी था। तो इसमें पूछा कौन सा कारण नहीं था? तो अरब अरब आक्रमण नहीं था ये कारण, ठीक है। तो ये कीवर्ड्स जरूर ध्यान दीजिएगा, कीवर्ड्स नहीं देखेंगे तो गड़बड़ हो जाएगा सब। तो ये सारे थे, यही था एक जो नहीं था। अंग्रेजों द्वारा कलकत्ता का कलकत्ता में निर्मित दुर्ग का क्या नाम है? तो वहाँ पे फोर्ट विलियम जो है दुर्ग वहाँ पे बना हुआ, वही उसी की बात हो रही है यहाँ पे। शिवाजी के जो गुरु जी हैं, उनके गुरु, उनका क्या नाम था? तो गुरु रामदास, ठीक। इनाम भूमि किसे कहा जाता है? इनाम भूमि ये किसको दिया जाता था? तो ये विद्वान और जो धार्मिक ग्रंथ ये थे लोग, उनको दिया जाता था, ठीक है, उसी को इनाम भूमि बोलते थे, ठीक।
21 जनवरी को किसका जन्मदिवस मनाया जाता है? तो 21 जनवरी को गुरु गोविंद सिंह का जन्मदिवस मनाया जाता है। सॉरी, देखिए तो गड़बड़ हो जा रहा है, गुरु गोविंद सिंह, ठीक। काफ़ी संख्या में लोग अमृतसर से, अमृतसर के जलियांवाला बाग में 13 अप्रैल 1919 को एकत्रित हुए थे। किसकी गिरफ्तारी के विरोध में? तो ये जो डॉक्टर सैफ, सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सतपाल थे, इनकी गिरफ्तारी हुई थी वहाँ पे, और इसी के विरोध में वहाँ पे शांतिपूर्ण प्रदर्शन के लिए एकत्रित हुए थे। लेकिन वहाँ पे आपको पता है कि जलियांवाला हत्याकांड भी हो गया था, ठीक है, गोलियाँ चलवा दी गई थी ब्रिटिश सरकार द्वारा। निम्नलिखित में से किस आंदोलन के लिए प्रथम बार वंदे मातरम को नारे के रूप में अपनाया गया था? तो 1905 में जो बंगाल विभाजन हुआ था उसके दौरान ये बहुत फेमस हुआ था, वंदे मातरम वंदे मातरम, हाँ, हर जगह आपको ये सुनाई देता था, ठीक है। तो पहली बार वहीं पे इस्तेमाल हुआ था इसका। नमक सत्याग्रह के समय गांधी जी जब कैद कर लिए गए तो उस समय किसने आंदोलन के नेता के रूप में उनका स्थान लिया? तो कौन थे वो? अब्बास तैयब जी, ठीक है, इन्होंने स्थान लिया उनका। निम्नलिखित का सही क्रम क्या है? नीचे बताइए सही क्रम क्या है। तो इसमें देखिए सही क्रम में आप अगर देखेंगे तो सी राजगोपालाचारी योजना ये आई थी, ये लेकर आए थे 1944 में। वेवेल जो है 1945 में, ठीक। माउंट, ये जो माउंट बेटन योजना है ये 1947 में 3 जून जो बोलते हैं ना, 3 जून की योजना, ठीक है, तो ये उनके द्वारा लाई गई थी, ठीक, उसी समय दिया था ये विभाजन की जो बात हुई थी। और कैबिनेट मिशन 1946 में, ठीक, तो इसी हिसाब से अगर आप लगाएंगे तो इसका ऑप्शन बनेगा, देखिए ऑप्शन भी देख लीजिए, ठीक है, तो अगर ये देखेंगे तो उस हिसाब से लगाएंगे आपका ऑप्शन बनेगा सी, ठीक। चलिए, निम्नलिखित में से किसने असहयोग आंदोलन के दौरान स्वदेशी कपड़ों को जलाया जाना निष्ठुर बर्बादी बताया था? तो ये जो रविन्द्रनाथ टैगोर थे इन्होंने बोला था उस समय कि ऐसा नहीं होना चाहिए, ये निष्ठुर बर्बादी है। किसने कहा था कि कांग्रेस का पतन के लिए लड़खड़ा रही है, मेरी बड़ी अभिलाषा कि जब तक मैं भारत में हूँ कांग्रेस की शांतिपूर्ण समाप्ति में सहयोग करना। तो ये लॉर्ड, लॉर्ड कर्जन महोदय थे, इन्होंने ही इस, इस वक्तव्य को जो है बोला था, ठीक है। तो इनका वक्तव्य ये था, बट ऐसा हो नहीं पाया, ठीक है, इनके मंसूबे पर पानी फेर दिया। तो चलिए ठीक है, ये बीस पच्चीस प्रश्न जो भी हैं, बाईस प्रश्न लगभग हैं इसमें, तेईस प्रश्न, तो आप इस तरीके के प्रश्नों को हल कीजिए, क्योंकि जब आप प्रश्न हल करते हैं तब आपको पता चलता है कि आपकी तैयारी किस स्तर की है, ठीक है। अगर आप पढ़ते ही रहेंगे पढ़ते ही रहेंगे तो उससे आपको पता नहीं चलेगा कि क्या हो रहा है। अगर आप प्रश्न हल करेंगे तभी समझ में आएगा आपको। हल करिए आप, उसमें अपना ये वीडियो में अपना कमेंट कीजिएगा स्कोर भी, और उसका नोट्स बना लीजिए। जो मैं एडिशनल जानकारी देता हूँ उसके भी नोट्स बनाइए, और जो चीज़ें आपको नहीं पता है उसको, उसके भी नोट्स बनाइए, ठीक है। प्रश्न इसी तरीके से पूछे जाते हैं। और देखिए जब एग्ज़ाम होगा कोई भी तो मैं आपको बताऊंगा, दिखाऊंगा प्रूफ, ठीक है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, बिंदास रहिए। जय हिंद।